Hello guys, welcome to Study Cafe. Nepal के राजनीतिक नेताओं ने प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल से उनकी भारत यात्रा के दौरान अखंड भारत के भित्ति को हटाने की मांग करने का आग्रह किया है। प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल की बुधवार को भारत यात्रा से पहले नए संसद भवन में लुम्बिनी और कपिलवस्तु जैसे प्राचीन स्थलों को चित्रित करने वाले एक भित्ति चित्र ने नेपाल में विरोध का तूफान खड़ा कर दिया है। भित्ति, जिसे नए संसद परिसर के डिजाइनरों का कहना है कि प्राचीन भारत विचार के प्रभाव को चित्रित करता है। कुछ भारतीय राजनेताओं द्वारा अखंड भारत या एकीकृत भारत के प्रतिनिधित्व के रूप में संदर्भित किया गया है, जिसमें कई पड़ोसी देशों को ये हिस्से शामिल है, जैसे नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका। नेपाल के राजनीतिक नेताओं ने दहल, जिन्हें प्रचंड के नाम से भी जाना जाता है, भारतीय अधिकारियों के साथ मामला उठाने और भित्ति को हटाने की मांग करने का आग्रह किया है। मंगलवार को इस मुद्दे को उठाने वाले नेताओं में पूर्व प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली भी शामिल थे। काठमांडू पोस्ट ने मुख्य विपक्षी सीपीएन यूएमएल पार्टी के नेता ओली के हवाले से कहा, यह उचित नहीं है। उन्हें अपनी पार्टी के मुख्यालय में कहा, भारत जैसा देश जो खुद को एक प्राचीन और मजबूत देश के रूप में देखता है और लोकतंत्र के मॉडल के रूप में नेपाली क्षेत्रों को अपनी नक्शे में रखता है और नक्शे को संसद में लटकाता है, इसे उचित नहीं कहा जा सकता। ओली ने कहा, प्रधानमंत्री कल भारत जा रहे हैं, उन्हें भित्ति हटाने के लिए कहना चाहिए। उस गलती को सुधारने के लिए भारत सरकार से बात करनी चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो भारत आने का कोई मतलब नहीं है। दहल ने अपनी पार्टी के सांसदों को आश्वासन दिया कि वह भारतीय अधिकारियों से भित्ति चित्र के बारे में पूछेंगे। भारत यात्रा पर चर्चा के लिए आयोजित संसदीय दल की बैठक के दौरान सांसदों द्वारा भित्ति चित्र पर आपत्ति जताने के बाद उन्होंने यह आश्वासन दिया। भगवान बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी बौद्धों के लिए एक पवित्र तीर्थ स्थल है। कपिलवस्तु एक प्राचीन शहर है जो शाक्य शासकों की राजधानी था। बुद्ध का बचपन का घर था। So thank you so much guys. Video अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।